बॉलेबूर्ट स्टार कंगना के नॉमिनेशन के दौरा नान हमारी शान हमारी के नारों से भूजूटी मंडी प्येम ओधित बरा काशी तो कंगना बरा छोटी काशी कहलाने वल मंडी से आज ही नामांकन भरे जाना चर्चा में पहली बार एक्टिव पॉलिटिक्स में उत्री कंगना रनाओद के नामांकन के दोराल उमडी हिमाचल के बड़े बड़े नेताओं की जनसभाओं से कहीं ज़्यादा भीड नैशनल मेंचल मीडिया में हिमाचल के अन्ये सभी लोग सबाओं मीदवारों से कहीं ज़्यादा चार्चाओं में रहा पादमशिरी पुरसकार विजयता कंगना का नामांकन जनसभा को संबोधित करते हैं कंगना बोली धरा 377 हडाने को मंडी पारलिमेंटरी सीट की बीजेबी कैंडिटेट ने बढ़ाया बड़ी अचीब्मेंट कंगना के रोड शोवत पर शक्ति प्रदर्चन के दोरान बार बार सुनाई दिये आन हमारी छान हमारी जैराम ठागुर जान हमारी के नारे पदमश्री पूरस्कार दे सम्मानित गिलमा भी नेजरी कंगना रणा के नाम अंकन के दोरान आज मंडी का पड़ल मैदान मोदी जी को जाई श्री राफ़ान हमारी शान हमारी जैराम ठागुर जान हमारी जैसे जोशी ले नारो से गूजू ठागुर एक्टिव पॉलिटिक्स में पहली बार उतरी बॉलिपूर स्टार कंगना के नॉमनेशन के दोरान हुए रोड शोव में जिनाचल के बड़े बड़े नेताओं की जनसभाओं से ज्यादा भीट जुटी और परमपरिकवाती अंतरों की दाल पर मौजूद लोग नाटिवा मंडियारी लोगन रिते करते भी देखे गए पीम नरेंदर मोदी द्वराज बाराण जियत्वा काशी से नॉमिनेशन फाइल के जाने के दिन ही कांगना द्वरा छोडी काशी कहलाने वली मंडि से ना मांकन दाखिल के जाने को पूर सियम जैराम ठाकुर ने संयोग बताया हला कि कुछ सोशल मीडिया यूजर इसे प्र काशी विश्वनात कॉरिडर के निर्मानत वा जीर्णो धार के लिए सधियों तक याद किया जाता रहेगा कांगना रड़ाण ने कहा कि अपने एक दशक के शासनकाल में भारत को दुनिया की पांच हुई सबसे बड़ी एकॉनमी बना चुके पीम मोदी अगले पांस साल म थर्ड लाजेस्ट इकॉनमी बनाने के लक्षे को लेकर काम कर रहे हैं धारा 370 हटाने को साहसिक वायतियासिक फैसला बताते वे उन्होंने कहा कि पीम मोदी ने देश की महिलाओं के लिए 33% आरक्षन लखपती दी दी वा उजवला गैस कनेक्शन जैसी कहीं योज नहीं च आने वा फर्स्ट कैबिनेट में महिलाओं को पंदा सोर रुपे पैंशन दा था एक लाग सरकारी दौंगरिया ना दिये जाने का मुद्धा भी उठाया पूर्सियम जैराम ठाकुने जन साबों को संबोधित करते वे कहा कि यह लोग सबा चुनाओ भारत को फिर से आसन काल में कॉंगरिस 40-36 हो गई है और इसके बावजूद मुख्यमत्री मेरे मैथ पर सवाल उठा रहा है देश के मेंस्ट्रीम मीडिया में आज रंगना रनौत का नोमिनेशन हिमाचल के अन्य सभी पारलेमेंट्री कंडिडेट से ज्यादा चार्चाओं मेरा हार पिछल आज मेरा मंडी की बेटी हिमाचल की बेटी का नामंकन हुआ है मंडी जिसे छोटी काशी कहा जाता है आज इस एतिहासिक दिन पर जब मैंने मंडी से नामंकन किया है पहली बार सरकागाट मंडी विधान सभा की किसी बेटी को इस तरह का एक मौका मिल रहा है और आज के इस दिन पर हमारे परम पूझनिय ये शश्वी परधान मंत्री जी ने भी बड़ी काशी से अपना नामंकन किया है इसके लिए हम परधान मंत्री जी को बहुत बहुत मंडी क्षेतर की तरफ से हिमाचल की तरफ से बढ़ाई देते हैं भाईयों और बहनों इतिहास जब भी दोहराया जाएगा ये काल खंड ना कि सिरफ भारत उधार भारत के विकास प्रग्रती अस्मिता और आत्म सम्मान का ही नहीं महिला शशक्ति करन के लिए ये एक यूग ये काल खंड हमेशा एक सोनिम काल कहलाएगा आज जब द्रोपती मुर्मुर जैसी आदिवासी महिला आदिवासी जन्जाती से होकर एक बहन एक माता विश्व की सबसे बड़े लोकतंत्र की सबसे बड़ी पद को धारन करती है राष्ट्रबती बनती है समस्त महिलाओं का सम्मान बढ़ता है हम गुलामी के चिन से अब तक कहीं उबर नहीं पाये थे दोस्तों मुगलों की गुलामी करके अंग्रेजों की गुलामी करके अब तक हमारी मान सिक्ता यही थी के हम कुछ अपने आप नहीं कर सकते हम कुछ अच्छा नहीं कर सकते मोदी जी ने जैसे ही अपना ओफिस समाला सबसे पहले राजपत का नाम करतब्यपत रखा उस पर जोर्ज पंचम की फोटो थी उस मूर्ती को बाहर निकाल कर सुबाश चंदर बोस जिनको कही ना कही इतिहास के पन्नों में दबा दिया गया था उनकी प्रतिमा जो है वो करतब्यपत पर लगाई और समस्त देश के सामने एक बहुत बड़ा मार्ग दर्शक रखा उसी तरह उन्होंने सरदार बलव भाई पटेल जिनको इतिहास में कभी भी उनकी पूरी योग्यता के अनुसार उनको कभी क्रेडिट नहीं मिला Statue of Unity विष्व का सबसे बड़ा Statue बनाके उन्होंने सरदार बलव भाई पटेल की प्रतिमा जो है वो गुजरात में लगाके समस्त विष्व के सामने माभारती के उस सुपूत को जिसने भारत बर्श को आज अखंड भारत जैसे हमें मिला है उनकी वदोलत मिला है उनकी प् अंग्रेस वालों ने एक टेंट में रखा था वो खहते थे के श्री राम कभी हुए ही नहीं वो एक कल्पनिक किरदार है सुप्रीम कोर्ट में केसिस चले सब सुबूत मिलने के बाद भी उस केस को लटकाया जा रहा था सबसे बड़ा प्रेटन सल बना हुआ है दोस्तों हमें उसी दिन से पता चल गया था जब कश्मीर में जाने से बच्चा बच्चा डरता था हमें पता चल गया था कि ये कोई साधारण मानविय नहीं है नब्बे के दशक में जब आपको पता है कश्मीरी पंजितों के टुकड़े करकर के जब कश्मीर से बाहर उनको निकाल दिया गया था भारत का प्रसेशन भी वहाँ जाने से डरता था उस वक्त नरेंद्र मोदी जी ने जंडा उठा कर एलान करके वहाँ पे चोराहे पे जंडा गारा था और भारत माता के नारें लगाए थे उस दिन नब्बे के उस दशक में ये भारत समझ गया था कि ये कोई साधारन मानव नहीं है मैंने का हम भी मेरा कमजोर है मुझे तो कोई कि मैथेमेटिक्स में रूची भी नहीं रही लेकिन मुझे लगता कि मेरे से कमजोर जादा आपका है गिनते थे कि हम 40 प्रस्तीन तब 43 हैं 25 हैं 25 वाले कैसे करेंगे और मैथेमेटिक्स उनका अपना गडबड हो गया आप 43 थी 43 से 34 पहुंचे हम 25 से 34 पहुंचे अब इसाब किसका ठीक है आप अपने अपने अपनाजा लगाईए और राजय समय कि अब सीट जीत गए इस तो भाई थोड़ा बचके रहे क्यूंपर होचक्त करने है मढ एको ्एइवार आस्टी आद्य रगभ माधिञ किमा के अच जीनलाओ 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 के रखिंद जीनलाओ गढुली रिखंद जीनलाओ क्यों करने है